सी प्लस प्लस प्रोग्रामिंग के लिए हमारे चैनल LearnCoding को सब्सक्राइब करें। हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं greatest number among three number का प्रोग्राम बनाऊंगा। मतलब हम कोई भी तीन नंबर इनपुट करेंगे, उसके बाद चेक करेंगे कि उन तीनों नंबर्स में से मैक्सिमम नंबर कौन सा है। तो प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने हेडर फाइल इंक्लूड करा है, देन मैंने एक क्लास बनाया है। क्लास में हम लॉजिक इंप्लीमेंट करेंगे, ClassandObject का प्रोग्राम है। तो उसके बाद हमारे पास एक मेन फंक्शन है, ये तो हर एक प्रोग्राम में ही होता है। इसी मेन फंक्शन में हम उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएंगे जहाँ पे हमारा एक्चुअल लॉजिक इंप्लीमेंट होगा, और प्रोग्राम का बिगनिंग और एंडिंग पॉइंट भी मेन फंक्शन ही होता है। तो अगर आप सी प्लस प्लस में ClassandObject के थ्रू कोई भी सिंपल सा भी प्रोग्राम बनाते हैं तो आपको इतना लिखना होगा, हेडर फाइल, क्लास और मेन फंक्शन, क्योंकि ये सिंटैक्स का पार्ट होता है। तो चलिए अब हम कोडिंग पार्ट में चलते हैं। तो सबसे पहले मैंने क्लास लिखा है। क्लास एक कीवर्ड है जिसे हम क्लास को डिक्लेयर करने के लिए लिखते हैं। उसके बाद क्लास के आइडेंटिफिकेशन के लिए हम एक नेम लेते हैं, तो मैं ले लेता हूँ ए। बस ये क्लास का एक नेम हो गया। इसी नेम से हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे और फिर इस क्लास के मेंबर फंक्शन को कॉल करेंगे ऑब्जेक्ट से। इसीलिए मैंने क्लास का एक नेम ले लिया। यहाँ पे आप कुछ भी नेम ले सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, डेटा मेंबर बनाएंगे। तो डेटा मेंबर के लिए मैं क्लास की बॉडी के अंदर जा रहा हूँ। यहाँ पे मैं आज क्या करूँगा, डेटा मेंबर को पब्लिक सेक्शन में बनाऊंगा। तो सबसे पहले मैंने क्या यूज़ करा, पब्लिक एक्सेस मॉडिफायर, और यहाँ पे मैं इंटीजर टाइप का तीन डेटा मेंबर बना देता हूँ, ए कॉमा बी कॉमा सी। इन्हीं तीन डेटा मेंबर्स के लिए हम वैल्यू इनपुट करेंगे। उसके बाद देखेंगे कि इनमें से किसका वैल्यू मैक्सिमम नंबर है। तो आज हमारा डेटा मेंबर पब्लिक है, तो हमें बेनिफिट क्या होगा, आप इन डेटा मेंबर्स को क्लास के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं और क्लास के बाहर भी आप इनको यूज़ कर सकते हैं। क्लास के बाहर यूज़ करने से मतलब ये है कि आप क्लास के बाहर भी यानी मेन फंक्शन में भी इस डेटा मेंबर के लिए वैल्यू सेट करके पता लगा सकते हैं कि मैक्सिमम नंबर कौन सा है। तो हमारा डेटा मेंबर बन चुका है। अब हम रिक्वायरमेंट को आगे फुलफिल करने के लिए मेंबर फंक्शन बनाते हैं। तो मैं वॉइड इनपुट नाम का एक मेंबर फंक्शन बना रहा हूँ। इसमें मैं क्या करूँगा, बस यूज़र से इनपुट कराऊंगा तीन वैल्यू को। तो मैं सी आउट में यहाँ पे मैसेज दे दे रहा हूँ, एंटर थ्री नंबर्स। तो यहाँ पे आप डबल कोट्स में टाइप करिए। आप कोई भी तीन नंबर इनपुट कर सकते हैं एट अ टाइम अपने प्रोग्राम के लिए, और आपको पता चल जाएगा उन तीनों में ग्रेटर कौन सा है। तो सी इन हम यूज़ कर रहे हैं नंबर को रीड करने के लिए। मैंने ए, बी और सी तीनों को इनपुट करा लिया है। तो इनपुट मेंबर फंक्शन का काम हो चुका है। अब आगे की लॉजिक को इम्प्लीमेंट करने के लिए मैं एक अलग मेंबर फंक्शन बना रहा हूँ, वॉइड शो। आप चाहें तो उसी मेंबर फंक्शन में कर सकते थे, पर हम जितना मेंबर फंक्शन का काम है प्रोग्राम को अलग-अलग मॉड्यूल में बांट रहे हैं ताकि हमारे प्रोग्राम को समझने में आसानी हो। तो यहाँ पे आज हम तीन नंबर्स में ग्रेटर नंबर प्रिंट कराने के लिए नेस्टेड इफ एल्स का यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले इफ़ में कंडीशन पुट कर रहा हूँ। अगर हमारा ए ग्रेटर बी होता है, तो ये क्या होगा, यहाँ पे हम इफ़ के अंदर एक और if statement use करेंगे। तो यहाँ पे एक और कंडीशन दे देंगे, अगर वही ए सी से भी ग्रेटर हो जाता है तो यहाँ पे क्या प्रिंट होना चाहिए, यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए ए, ए का वैल्यू प्रिंट होना चाहिए। आप चाहें तो यहाँ पे डबल कोट्स में मैसेज भी दे सकते हैं, ग्रेटेस्ट कुछ भी आप लिख सकते हैं। ये बस आपको बताएगा कि हाँ ग्रेटेस्ट नंबर प्रिंट हुआ है। उसके बाद आप यहाँ पे एल्स बनाइए, एल्स पार्ट में क्या करा दीजिए, बी को प्रिंट करा दीजिए, सी को प्रिंट कराना है क्योंकि मैंने नेस्टेड if में क्या कंपेयर करा है, ए ग्रेटर सी। यहाँ पे ग्रेटेस्ट लिख दीजिए और सी को मैंने प्रिंट करा दिया। तो ये हमारा एक if else का काम हुआ। अब मैं जो हमारा ओरिजिनल if statement है उसके लिए एल्स ब्लॉक बना रहा हूँ और इस एल्स ब्लॉक में भी मैं एक कंडीशन पुट करूँगा। यहाँ पे अगर हमारा बी ग्रेटर सी होता है, जो भी हमारा बी का वैल्यू होगा अगर सी से बड़ा होता है तो क्या प्रिंट होगा सी आउट में, सी आउट में प्रिंट होना चाहिए बी। तो यहाँ पे डबल कोट्स में फिर से मैं वही मैसेज दे दे रहा हूँ, ग्रेटेस्ट। और इसी तरह से अगर हमारा सी का वैल्यू बड़ा हो जाता है बी से तो उसके लिए मैं एल्स पार्ट में सी आउट में सी को प्रिंट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे उसके लिए भी मैसेज दे दे रहा हूँ ग्रेटेस्ट। तो ये हमारा सिंपल सा नेस्टेड if statement का यूज़ करके मैंने प्रोग्राम बनाया। आप चाहें तो टर्नरी ऑपरेटर का यूज़ करके भी इसी प्रोग्राम को कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी एक प्रोग्राम बनाया था तीन नंबर में मैक्सिमम नंबर का, उस टाइम पे मैंने क्या करा था, टर्नरी ऑपरेटर का यूज़ करके करा था। आज हम नेस्टेड if else statement का यूज़ करके बनाए हैं। तो हमारा कोडिंग कंप्लीट हो गया है। अब हम मेन फंक्शन में चलते हैं और अपने क्लास के लिए ऑब्जेक्ट बनाते हैं। तो सबसे पहले क्लास नेम लिखते हैं जो क्लास का आइडेंटिफिकेशन है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट वेरिएबल का नेम ले लीजिए, तो मैं ले लेता हूँ ओबीजे। आप कुछ भी यहाँ पे नेम ले सकते हैं ऑब्जेक्ट का। तो क्लास ए का ऑब्जेक्ट बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, अपने मेंबर फंक्शन को कॉल करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या लिख रहा हूँ, ओबीजे डॉट इनपुट, और हमारे पास एक और मेंबर फंक्शन है ओबीजे डॉट शो। तो हम जैसे ही मैंने मेरे दोनों मेंबर फंक्शन को कॉल करा, हमारा दोनों मेंबर फंक्शन एग्जीक्यूट करेगा। सबसे पहले हमारा इनपुट मेंबर फंक्शन चलेगा, तो यहाँ पे मैं तीन नंबर इनपुट करूँगा। उसके बाद शो वाला मेंबर फंक्शन हमें बता देगा कि उन तीनों में से मैक्सिमम वैल्यू किस वेरिएबल में है, ए में है कि बी में है कि सी में है। तो अब हम गेट सी एच फंक्शन लिख रहे हैं। यहाँ पे यहाँ पे मैं गेट सी एच को एक लाइन नीचे लिख रहा हूँ क्योंकि हमारा जो वॉइड शो मेंबर फंक्शन था वो नीचे चला गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप इसे लिख सकते हैं, नहीं तो क्या होता हमारा स्क्रीन पहले होल्ड होता, शो फंक्शन में भी एग्जीक्यूट ना हो। ठीक है, गेट सी एच हमने लिखा। उसके बाद मैं यहाँ पे C L R S C R लिख रहा हूँ, ये कंसोल को क्लियर करेगा। कोड को सेव करते हैं और रन कराते हैं। तो यहाँ पे देखिए कोड सक्सेसफुली रन हो चुका है। तो यहाँ पे आप तीन नंबर इनपुट करिए, तो मैं इनपुट कर दे रहा हूँ टेन, फिफ्टीन और फोर्टी। ये हमारे पास तीन नंबर है, आप कोई भी नंबर इनपुट कर सकते थे। तो यहाँ पे देखिए क्या प्रिंट हुआ है, Greatest फोर्टी, क्योंकि फोर्टी तीनों में से बड़ा नंबर है। हम इसे ड्राई रन करते हैं तो ड्राई रन के लिए आपको क्या करना है, आप बहुत ही आसानी से इसे ड्राई रन कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने क्या करा, तीन नंबर इनपुट करा। ए में मैंने टेन इनपुट करा, बी के लिए मैंने वैल्यू इनपुट करा था फिफ्टीन और सी में मैंने फोर्टी इनपुट करा। तो ये तीन नंबर्स इनपुट होने के बाद अब आपको वॉइड शो फ़ंक्शन में आना है और यहाँ पे आप कंडीशन चेक करिए, क्या ए ग्रेटर बी है। कंडीशन हमारा फॉल्स हो गया क्योंकि ए का वैल्यू है टेन और बी का वैल्यू है फिफ्टीन। जैसे ही हमारा कंडीशन फॉल्स हो गया, हमारा एल्स ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, जो हमारा इफ़ का एल्स है। यहाँ पे आएंगे हम, इस एल्स पार्ट में हमने जो कंडीशन दे रखा है, क्या बी ग्रेटर सी है। अभी बी का वैल्यू क्या है, बी का वैल्यू है फिफ्टीन और सी का वैल्यू है फोर्टी। तो यहाँ पे भी कंडीशन फॉल्स हो गया। तो अब हम इसके एल्स पार्ट में जाएंगे तो यहाँ पे एल्स पार्ट में क्या प्रिंट हुआ है, सी, यानी सी का वैल्यू क्या था, फोर्टी था, इसीलिए हमें क्या आउटपुट में प्रिंट हुआ, आउटपुट में प्रिंट हुआ फोर्टी। एक बार और कोड को रन कराते हैं हम, कुछ अलग वैल्यू इनपुट करते हैं। मैं वन हंड्रेड इनपुट कर रहा हूँ, उसके बाद फिफ्टी इनपुट कर देता हूँ और यहाँ पे ट्वेंटी इनपुट कर रहा हूँ मैं। तो आप देखिए अभी क्या प्रिंट हुआ है, Greatest वन हंड्रेड, क्योंकि वन हंड्रेड इन तीनों में से बड़ा नंबर है। तो इसी तरह आप इसे भी ड्राई रन कर सकते हैं, जैसा मैंने इसे करा था। अभी मैंने ए के लिए 100 इनपुट करा, बी के लिए मैंने 50 इनपुट करा और सी में मैंने 20 इनपुट करा। तो यहाँ पे आप कंडीशन में पुट करिए, क्या ए ग्रेटर बी है। इफ़ में देखिए यहाँ पे कंडीशन ट्रू हो गया क्योंकि 100 ग्रेटर 50 है। जैसे ही हमारा कंडीशन ट्रू हुआ तो आप यहाँ पे भी कंडीशन चेक कर लीजिए, क्या ए ग्रेटर सी है। ए का वैल्यू क्या है अभी 100 है और सी का वैल्यू क्या है, 20 है। तो यहाँ पे 100 भी 20 से ग्रेटर है, तो यहाँ पे क्या प्रिंट हुआ, ए प्रिंट हुआ। और मैंने ए में क्या वैल्यू इनपुट करा था, ए में मैंने 100 इनपुट करा था। तो इस प्रोग्राम का यूज़ करके आप कोई भी तीन नंबर को इनपुट करा के पता लगा सकते हैं कि इन तीनों नंबर्स में से ग्रेटर नंबर कौन सा नंबर है। अगर आपको हमारा प्रोग्राम समझ में आया हो, अच्छा लगा हो, हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.